चोतरफा गिरावट है किसी एक particular segment में या फिर किसी एक sector में नहीं है broadbased है गिरावट आज की करना क्या विनाश जी क्योंकि ये शिर दो गुने तीन गुने भी हुए हैं चाहें railway वाले हो या फिर पावर वाले अभी क्या करना चाहिए लोगों को जिनके पास है निवेशित रही या फिर एक बार के लिए exit ले ले फिर तो मौका देए देंगे पहले तो अभीशे good afternoon to you, in fact मुझे लग रहा है कि जरकारी कंपनियों में विक्वाली का प्रेशर इसलिए आ रहा है क्योंकि बहुत बड़ी मात्रा में ये चल चुके थे मेरी ख्याल से आप railways, defense या दूसरे utilities की बात करें, power generation की बात करें तो across the board यहां पे तेजी हो चुके है, तो कहीं न कहीं मुझे लग रहा है कि देखिए थोड़ा सा over valuation और थोड़ा सा over crowded trade यहां पे बना था, तो कहीं न कहीं आज जो आप देख रहे हैं ऐसा ही है कि मुनाफ़ग असुली हो रही है, जिन्होंने पहले share लिया है, वो शायद profit book करें, बट ऐसा मानना बरावर नहीं होगा कि आने वाले से देड़ दो साल में performance में कोई डिलापन आने वाला है, अगर हम railway के related stocks देखे, अगर हम defense देखे, utilities देखे, power generation देखे, तो मुझे लग रहा है कि runway for growth काफी strong है, लेकिन valuations थोड़ी सी महंगी हो गई थी, तो से definitely आगे का जो growth रहेगा, वो काफी अच्छा रहेगा, लेकिन जिन्होंने पहले खरीदा है, थोड़ा सा profit booking अगर होता है, तो एक healthy चीज मानी जाती है market के लिए, तो ऐसा कोई घवराट या panic sell-off नहीं है, कि सब कुछ खतम हो चुका है, अभी आगे growth नहीं आएगा, तो मुझे लगता है, जो मुझे लगता है कि अभी थोड़ा सा और समय आपको wait करना पड़े, तो उसके बाद ये definitely खरीदने लायक भी है, तो I would say that this is a healthy correction, but most wanted, क्योंकि जब भी correction होता है, वो markets में थोड़ा सा एक healthy consolidated level पे बेस बनाता है, उसके बाद और re-rating के लिए जगा बनती तो I would say that जिनको देड़ दो साल का नजरिया लेना है, खरीदने का मौका जरूर है, लेकिन time frame थोड़ा लंबा रखिए, और जिनके पास है वो थोड़ा सा profit book कर ले, क्योंकि cash flow तभी बनेगा, उसके बाद ही आपको share market से पाइदा होगा, क्योंकि बहुत लोग बेचने के सम मुझे नहीं लगता है, खतम हो चुका है, अगर आप banks देखे, railway देखे, power stocks देखे, defense देखे, तो बहुत growth अभी भी आना बाकि, जी, आपको इमें को एक high conviction वाला trade बताना है, आपके पास बहुत सारे shares रहते हैं, रेसेंटली आपने काफी सारी attend पी कियोंगी calls वगएरा, अ अभी भी हम client को हमारे suggest कर रहे हैं, क्योंकि हमको लगता है कि बजार में उपर नीचे correction तो आते रहेंगे, लेकिन यह ऐसी company हैं जहां पर earnings growth और जो business positioning हैं बहुत strong है, और एक company जो है वो IMFL space और अभी ethanol में एंटर कर रही है, company का नाम है Associated Alcohols, देकि यह company की खासियत है कि पिछ और ethanol का जो revenue stream है वो आपको FY24-25 में देखने को मिलेगा, पिछले साल 700 crore पे 42 crore का मुनाफ़ा किया था, इस साल 9 मैने में already company ने करीबन almost 38 crore का profit किया है, तो हमारा मानना है कि मोटा मोटी इस साल कम से कम 50 crore का revenue आएगा, लेकिन FY25 के लिए हमको लग रहे है कि करीबन 65 crore का profit after tax आने के उमीद है, earning पर share की बात करें तो FY24 के लिए 27-28 रुपे की earning आएगी, जो करीबन 34-35 रुपया FY25 के लिए आएगी, बहुत ही undervalued stock है, सबसे बड़ी बात market शायद इसको ignore कर रहा है क्योंकि liquidity कम है, 18 crore की equity है, लेकिन काफी, यहाँ मैं समझता हूँ कि ऐसे stocks में जहा क्योंकि markets को जैसे ही बनक लगेगी कि ethanol का contribution revenue में आ रहा है, इस अच्छी re-rating होने की possibility है, और दूसरा share जो अभी आपने screen पर दिखाया है, वो IRCTC है, देखे, यह एक monopoly business है, railway stocks में बहुत बारी विक्वाली हो चुके, लेकिन मेरा मानना है कि अगले 2 साल के लिए railway जिस प्रका से service quality, infrastructure quality वो improve करेंगे, IRCTC ने पिछले साल 3,000 crore के revenue पे 1,000 crore का profit कमाया, उनका internet ticketing business तो market में monopoly enjoy करता ही है, तो यह business चलता रहेगा, इसमें कोई फरक नहीं पढ़ने वाला, और मुझे लगता है कि अगले 2 साल में अगर हम देखे, FY25 और 26 तो करीबान 8,000 से 3,000 crore का profit possible लग समझ में लगा, दूसरा point, associate alcohols नाम की company है, सर ने अलड़ी आपको बता दिया है, अथनौल वाली ख़बर का reasons और इस साड़े 500 तक हो सकता है, दोनों share note कर लो, दोनों funda वाले share है, दोनों बढ़िया share है, विनाशर की guarantee है इस पे, आप इसका फाइदा उठाईए का जरूर, चोटा सा dividend dividend दिया है, commentary भी अच्छी है, आप कुछ guide कर पाएंगे सर कि आखर ये share क्यों टूट रहा है, और आज अब करना क्या है, हलांकि कुछ brokerage houses हैं, जैसे कि Morgan Stanley, Goldman Sachs, उनका ये कहना है कि, valuations को लेके थोड़ी सी take out तो hero motor का बहुत अच्छा है, cash flows भी काफी strong है, तो मेर सा दीरे ही आने की उमीद है, तो उसी लिए शायद थोड़ी सी profit booking हो रही है, लेकिन मुझे लगता है कि थोड़ा सा और correct होने के बाद अगर stock consolidate करता है, तो definitely rural market pick up जब होगा, तभी bounce back भी equally sharp होगा, तो मेरे ग्याल से देखे, two wheeler market में हमने काफी company से बात किये, हमने यही दे और जो delivery में इनों मानते हैं, delivery stock लेके, इसको कोई फिकर करने वाली बात नहीं हाल, एकदम short term के लिए जिनोंने करीदा है, मेरे ख्याल से वो positions निकल सकते हैं, अगर 6-12 मेने का time frame आपके पास है, तो यहाँ पर hold करनी की रहा है, मेरे ख्याल से अगले साल definitely rural market pick up होता है, तो को definitely सबसे ज़्यादा मिले। नीचे भी आप चेक करना, वाई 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 और आपको quarter and quarter बकायदा हम bracket में लिख देते हैं, क्योई and क्योई वाई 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 तो जो numbers में आपके सामने रख रहा हैं, इसके लावा कंपनी का जब profit आया है, करीब आया है, पांसो चालिस करोड ये चारसो पचास करो हैं, लेकिन प्राइवाफेस ही देखके ऐसा लग रहा है कि कोई खास बड़ी दिक्का तो नहीं आ रही है numbers में, growth हर जगह पर ही है, लेकिन share का reaction negative है, 5% नीचे है, सर एक बर जड़ा आपने अगर assess किया तो जड़ा देखके बताएंगे numbers को कैसे read करें? देखे, on the face of it आपने सही कार कि कामकाजी मुनाफ़ा almost 50 टका बढ़ा है, EBITDA margins में भी बड़त हो चुकी है, revenue भी करीवन 20% बढ़ा है, तो कहीं न कहीं मुझे लगता है कि markets को शायद अभी immediately पूरी results इन्होंने analyze नहीं किया है, क्योंकि 20% के top line growth पे अगर 50% EBITDA बढ़ता है, तो definitely हम इसको अच्छा माने, मेरे ख्याल से इस company का con call शायद आज या कल में होगा, तो उसके बाद हमको थोड़ी सी और clarity management से मेलेगी, but definitely numbers तगड़े हैं, और मुझे लग रहा है कि यही momentum अगर stock, अगर company maintain करती है, तो कहीं न कहीं मुझे लगता है कि काफी अच्छा valuation पे य और ये दोनों अगर engines grow हो करते हैं, आने वाले साल के लिए भी, तो मेरे ख्याल से point of view से, more clarity मुझे लगता है conference call के बाद आएगी, but definitely numbers काफी अच्छे लग रहे हैं, और मेरे ख्याल से इनको लंबी अवधी के लिए करीदना है, लिएकि उनको ऐसे मौपे जरूर ढूडने जब बजार में numbers अच्छे आने के बावजूद stock चलता नहीं है, तो इसमें कोई fundamentals की बहुत बढ़िया बढ़िया research करके हमको देते हैं, सुबह सिंज से लेके रात को numbers तक, पहले अशिशा और आपका शरत बहुत शुक्रिया, अपने अच्छे से हमकोई compile कर के इस बार के numbers, 15,000 numbers खतम हो जाएंगे, तो मैं पहले ही आपको दोनों को थैंक्यू कर देता हूं, शरत आपसे जरा शुरू करते हैं, यह जरा लास्ट में बताईए, आईशर के number कैसे आ रहे हैं, इसके बारे में भी idea दीजिए, बिलकुल आईशर मोटर्स की बात करें तो हमने sequential numbers को चेक क यहां पर revenue थोड़े muted रह सकते हैं, लगबग 2% का गिरावट आ सकता है, margins apart रहने का उमीद है, लगबग 26% का आकड़ा रहेगा और PAT की बात करें तो 5% की गिरावट sequentially देखने मिल सकती है, अब important बात यह रहेगा जो royal infield है, उनके volumes के अगर बात करें तो sequentially थोड़ी operations है, लेकिन जो product mix का weakness के कारण जो है, थोड़ी सी margins में दबाव देखने मिल सकती है, अगर बात करें commercial vehicle segment की तो यहां पर margins के improvement देखने रहेगी और overall जो है, अभी भी mixed signals लग रहे हैं PAT में क्योंकि अलग-अलग segments के अलग margins के expectation है, लेकिन तीन एहम बात होगी जो आपके earnings को define क सबसे पहला है, product launches की क्या timeline होने वाले, especially premium products को, रॉयल infield को, इसके लावा export outlook और जो commercial vehicle commentary है, जो commercial vehicle में क्या turnaround हो रहा है, क्या bottom आउट देखने मिल रहा हमें, CV का up cycle, वो बहुत important रहेगा, तो overall आईशेर मोटर्स की commentary ज्यादा important है, earning से इस बार. तो ये कुछ अनुमान हमने आपके सामने रखे हैं, एक काम करते हैं, जरा आईशेर के बारे में, फट आवर से एक technical view ले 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 लेते हैं, शिरकांत एक बार जरा आईशेर चेक करेंगे, margins, abita थोड़ा pressure में इस बार आ रहा है, आप जरा बताएए, share भी pressure में है, क्या पहल नहीं है, और शायद मुझे लगता है कि तेजी थोड़ी और जारे रह सकती है, अब चारजार, चारजार, एकसो ता कहने कि यहां से 200 रहसु रुपे की तेजी और बन सकती है, तो current level से अगर कोई भी position है, तो मुझे लगता है इसे भी hold करके चले, जिस प्रकार की तेजी ब है, 3750 का एकस्टापलस रखें, फिलाल तो भी long रखें, नंबर्स मोटा मोटी हमने आपके सामने रख दिये, अगर नंबर्स थोड़े भी ठीक आते हैं, तो आप यह समझ के चलेगा कि शेयर्स का reaction ठीक होगा, इसलिए hold है, बकायदा hold की stamp है,